Hi everyone, welcome back once again, this is Gaurav. तो गाइस आप देख सकते हो banknifty में आज एक अच्छी खासी फॉल दिखी है सेकंड हाफ। आप देख सकते हो मार्केट ने यहाँ पे डे हाई का ब्रेकआउट किया 15 मिनट में और उसके बाद पॉज लिया है और कंटिन्यू किया। कंटिन्यू करके यहाँ पर बायर्स को स्वीप किया है, राइट। आप देखो जो बायर को यहाँ पर स्वीप किया है, इनवाइट करके वहाँ पर फॉल कराया। और अगली कैंडल यहाँ देखोगे एक रेड कैंडल बियरिश कैंडल मिली है जिसकी क्लोजिंग नियरली लो के करीब है, इस बायर्स कैंडल की ग्रीन कैंडल की लो के आसपास है और साथ ही साथ इस लो को ब्रेक भी किया है, राइट। ब्रेक करके गया, क्लोजिंग इसी के आसपास मिली। तो यहाँ से तो हमें पता चल गया कि हाँ यहाँ से रिवर्सल आने की चांसेस। और एक रीजन हमारे पास ये भी है कि मार्केट में आप देख सकते हो आज बनी हुई है व्हाइट सीपीआर। तो जब भी मार्केट में व्हाइट सीपीआर बनती है तो ब्रेकआउट्स काम नहीं करते हैं मार्केट में, राइट। ब्रेकआउट्स काम नहीं करते हैं most of the time, not always, most of the time breakouts काम नहीं करते हैं। आप अगर डे हाई के ब्रेकआउट पे जाओगे ट्रैप होगे, डे लो के ब्रेकडाउन पे जाओगे ट्रैप होगे। आप देखोगे कि यहाँ पर फर्स्ट 15 मिनट कैंडल की अगर ब्रेकआउट देखोगे तो यहाँ पर पहले मार्केट ने क्या किया, नीचे की तरफ गया, ब्रेकडाउन किया, ट्रैप। यहाँ पे सेलर पहली बार में ट्रैप, डे के स्टार्टिंग में ट्रैप, फिर ब्रेकआउट किया, यहाँ पर भी ट्रैप, ठीक है। ये रिवर्सल आने की चांसेस क्यों थी, यहाँ पे देखोगे अगर आप, अगर मैं इंडिकेटर ऑफ करता हूँ एक बार, तो आप देखोगे कि यहाँ पर जो ये मोमेंट आई है, राइट, ये जो मोमेंट आई है ऊपर से नीचे और फाइनली रिजेक्शन, आप देख रहे हो ना, ये वाली स्विंग को पकड़ो, देखो यहाँ पर रिजेक्शन आई हुई है, ठीक है। मार्केट यहाँ से स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनी, ठीक है, लगातार स्ट्रॉन्ग कोशिश किया बट नया हाई नहीं बना पाया, नो डाउट। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, मार्केट फॉल किया, देन सडनली एक छोटे स्विंग पे मार्केट ने रिजेक्ट किया। यहाँ पर देख रहे हो दिस इज रिजेक्शन कैंडल, मतलब बायर्स को पहले इन्वाइट किया और रिजेक्ट कर दिया और स्विंग को ब्रेक करके फाइनली एक नया लो यहाँ पर मार्केट ने क्रिएट किया और देन अगेन नया लो क्रिएट किया, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये चीज जो बनती है ना, जहां पर मार्केट ने बायर को स्वीप करते हैं, जहां पे मार्केट में बायर को स्वीप किया जाता है या फिर सेलर को स्वीप किया जाता है, मतलब इनवाइट किया देन उसके बाद सेल मार दिया मार्केट में, ठीक है, सेलर को इनवाइट किया देन बाय मार दिया मार्केट में, तो वो जो रेंज बनती है ना हमारे लिए, वो हमारे लिए एक सेलिंग जोन बन जाती है, ठीक है। ये हमारे लिए एक सेलिंग जोन बन जाती है और ये स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन होती है। नो डाउट कि ये सेलिंग जोन स्ट्रॉन्ग नहीं होती, स्ट्रॉन्ग सेलिंग जोन होती है। अगर आप यहाँ पर मार्केट में कुछ बेयरिश पैटर्न देख के अगर आप यहाँ पर ट्रेड लोगे तो you will achieve the good R R, right, एक अच्छा आर आर आपको देखने को मार्केट में मिलेगा। सेम चीज मार्केट में आज यही चीज हुई है। आप यहाँ देखोगे, अगर मैं यहाँ पर पूरी की पूरी इसे रेंज बाउंड कर दूं तो आप देखो यहाँ पर जस्ट मार्केट ने ना इस पर टैप किया है और यहाँ पर एक रिजेक्शंस मिली है, ठीक। लेट मी जूम फर्स्ट, आप देखोगे यहाँ पर देखो आप कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि इस पॉइंट पर आकर मार्केट में रिजेक्शन फेस किया। पहले यहाँ पर इनसाइड बार बनाया, मार्केट कंटिन्यू किया, राइट। उसके बाद बायर जब यहाँ से इनवाइट हो गए तो पोजीशंस बन गए होंगे बिकॉज ड्यू टू द यहाँ पर जो ब्रेकआउट आई है 15 मिनट में, 15 मिनट में चीजें हो रही है, ध्यान रखना ये टाइम फ्रेम 15 मिनट की है।
उसके बाद देखो कि मार्केट क्या किया, इसी कैंडल जो ब्रेकआउट कंटिन्यू कर रहा था यहाँ पर, इसी कैंडल के नीचे क्या हुआ, मार्केट ने अगली कैंडल पे इसकी लो तोड़ी, लो ब्रेक हुई है, नीचे तक गया और फाइनली जो क्लोजिंग मिली है ना वो जनरली यहाँ पर ये जो लो कैंडल है, कैंडल की लो है, उसी के आसपास क्लोजिंग मिली है, नो डाउट। यहाँ पे हम ट्रेड अभी नहीं लेंगे, राइट, ये हमारी ट्रेड की कंफर्मेशन नहीं हुई है, ठीक है। ये तो अगर यहाँ पे हम लोग ट्रेड बनाते हैं, जस्ट इसके नीचे हम लोग ट्रेड बनाते हैं, तो this will called as aggressive selling, कि हम एग्रेसिव सेल कर रहे हैं, राइट। तो अब ट्रेड कहाँ लेना है, सबसे पहली बात तो यहाँ पर देखो कि मार्केट ने यहाँ पर रिजेक्शन किया और एक इनसाइड बार बनाया हुआ है, जस्ट इसके बाद एक इनसाइड कैंडल बनी है, it's an inside bar, right. बहुत लोग इस इनसाइड बार पर ट्रेड लेंगे बट हमें नहीं लेना है। We will wait for a green candle. एक ग्रीन कैंडल हमें चाहिए कि अगर यहाँ से बना है, रिजेक्शंस आई है मार्केट में इस जगह से, क्लोजिंग नीचे की तरफ आई है, रेड कैंडल आ रही है, तो अब मुझे क्या चाहिए, एक ग्रीन कैंडल, राइट, एक ग्रीन कैंडल चाहिए। फिर मार्केट उस ग्रीन कैंडल का लो तोड़ेगा तो हम लोग वहां पर सेल मारेंगे, ठीक है। तो देखो अभी कहाँ पे आया, नीचे की तरफ आया मार्केट, एक यहाँ पे फिर से एक रेड कैंडल बनाया, ठीक है, इसको ब्रेक किया, यहाँ पे एक रेड कैंडल बनाया, अब ये ग्रीन कैंडल बन गई। अब मुझे ग्रीन कैंडल मिली यहाँ पर, आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे ग्रीन कैंडल मिल चुकी है। तो अब देखो आप यहाँ कि हमारी एंट्री जो है यहाँ पर, ये जो टोटल इनसाइड बार बनी हुई है, ये भी इनसाइड कैंडल ही है, तो एटलीस्ट हमें यहाँ पर एंट्री बनानी है या फिर यहाँ भी एंट्री आप बना सकते हो, राइट, ये भी एंट्री आप बना सकते हो। लेकिन इट्स बेटर कि अगर ये जो मदर कैंडल है अगर उसका लो टूट जाता है, समटाइम्स क्या होगा कि इसी ग्रीन कैंडल की ना एक लो बड़ी बन जाती है, तो इसके नीचे भी लग सकते हैं। लेकिन ये दोनों कैंडल में से किसकी लोएस्ट लो है, यहाँ पर है इस रेड कैंडल की। जैसे इसकी लो टूटेगी हमारी एंट्री ट्रिगर्ड हो जाएगी। तो एंट्री देखो कहाँ पर ट्रिगर्ड हुई है, एंट्री यहाँ पर आकर ट्रिगर्ड हुई है। इतनी हमें पेशेंस रखनी थी, ये चीज हमारे लिए पेशेंस कहलाती है, ठीक है। एंट्री यहाँ जैसे ट्रिगर्ड हुई है, राइट। देखो अब बात आती है Stop Loss कहाँ रखे। सबसे पहली बात एंट्री तो यहाँ ट्रिगर्ड हो गई, ठीक है। पहली बार में हम लोग क्या, हमने क्या देखा कि अगर ये मार्केट यहीं से निकल जाता तो ये मेरे लिए इनसाइड बार होती है, राइट। तो इनसाइड बार की क्या कंडीशन होती है, मदर बार के हाई के ऊपर अगर सेलिंग प्लान कर रहे हो, मदर बार के हाई के थोड़ा ऊपर आपका हो जाएगा Stop Loss. I know यहाँ पर Stop Loss आपको 100 पॉइंट्स दिख रहा है because we are trading on the 15 minute time frame, right. हम लोग पूरी कंफर्मेशन के साथ ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है। आप Stop Loss 5 मिनट में स्विच करके भी कर सकते हो, ठीक है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। 5 मिनट में अगर आप स्विच करोगे, first of all you have to know कि यहाँ पर देखो अगर ये जो चीज़ें हैं, यहाँ पर जो एंट्री बनी है आपकी, एंट्री यहाँ बननी थी, राइट। यहाँ पर अगर ये कैंडल निकल जाता तो यहाँ पे हमारी एंट्री बनती, तो इसके हिसाब से हमारा जो प्राइस पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से हमारा Stop Loss नहीं होगा, ठीक। लेकिन एक बिगनर के लिए Stop Loss काफ़ी बड़े हो जाते हैं, ठीक है। तो let's switch to the 5 minute time frame. अब देखो आप यहाँ पर एंट्री तो यहाँ ट्रिगर्ड हुई नहीं, एंट्री आपकी यहाँ पर ट्रिगर्ड हुई है आकर, ठीक है, इस जगह पे आपकी एंट्री ट्रिगर्ड हुई है।
तो अब देखो Stop Loss कैसे हमारा कम हो रहा है। ये एंट्री ट्रिगर्ड हो गई यहाँ पर इस जगह पे आकर। अब देखो ये लास्ट स्विंग दिख रही है आपको यहाँ पर, ये वाली जो रेड कैंडल बनी फिर ग्रीन बनी फिर कंटिन्यू किया, ये स्विंग है, स्मॉल टाइम फ्रेम पर स्विंग है ये, राइट। तो ये स्विंग के हाई के ऊपर आप यहाँ पर Stop Loss रख सकते हो, ठीक है। तो 100 पॉइंट्स, मोर देन 100 पॉइंट्स की Stop Loss चल रही थी, अभी 70-80 के आसपास चल रही है, ठीक है। तो ये चीज़ Stop Loss अब छोटी हो गई। अब रहा टारगेट कहाँ पर रखेंगे, देखो टारगेट में ना सबसे पहले चीज़ें यहाँ पे कि बाइंग पहले देखना कहाँ से आई है, तो देखोगे कि बाइंग ना इस जगह से बाइंग आई है, ठीक है। तो ये हमारे लिए जो होती है पहली ये जोन बन जाएगी जो हमारी टारगेट के लिए होगी, पहली जोन, ठीक है। इसके मिडल में, not at the high not at the low, इसके मिडल में, राइट। ये मिडल में हमारी इसकी टोटल जो मिडल रेंज है ना उसकी टोटल की स्विंग, जो ये स्विंग देख रहे हो, स्विंग लगभग मिडल के पास है, इस स्विंग के पास आपको अपना पहला टारगेट रख देना था। बिकॉज वाइट सीपीआर है, वी कैन नॉट प्रिडिक्ट कि मार्केट एकदम फॉल कर जाएगा और एक अच्छा मोमेंटम देगा, राइट। वाइट सीपीआर में ऐसा हम लोग नहीं सोच सकते। तो and we have to trade with the less quantity, क्योंकि हम लोग रिवर्सल प्लान कर रहे हैं। रिवर्सल प्लान में हमारा क्वांटिटी जो होता है रिस्क के अकॉर्डिंग हाफ हो जाता है, जस्ट वन बाई टू। और उसके बाद अगर ये मोमेंटम दे भी देता है तो एक अच्छा आरआर हमें एक अच्छा पॉइंट्स मिल जाता है, एक अच्छा प्रॉफिट्स देखने को मिलती है। अब देखो क्या हुआ, हमारी टारगेट जो यहाँ पर बनती, हम लोग यहाँ पे या तो ट्रेल कर लेते, ठीक है, एज अ बिगनर आपको यहाँ पर बुक कर लेना चाहिए था अगर आप एक लॉट से ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। और इधर आपके पास एक दो लॉट है, ठीक है, मोर देन वन लॉट से आप ट्रेड कर रहे हो, टू लॉट्स थ्री लॉट्स है, तो आप क्या करोगे, अपना Stop Loss को तुरंत नो है ना, टारगेट मिलने पर तुरंत यहाँ पर लगभग ट्रेल कर लोगे, जस्ट यहाँ पर ट्रेल कर लोगे आप, ठीक है, जस्ट यहाँ पर आप ट्रेल कर लोगे stop loss, not at the cost to cost. Because क्या होगा, समटाइम्स क्या होता है, मार्केट जब वाइट सीपीआर होती है ना, प्राइस फिर ऊपर आएगा, कॉस्ट टू कॉस्ट पे आपको यहाँ पर हिट कराकर फिर नीचे चला जाएगा। आज ऐसा नहीं हुआ है बट ये होता है, ठीक है, वाइट सीपीआर में होता है, राइट। उसके बाद देखो कि अगर मार्केट इतना बड़ा कैंडल बना दिया, राइट, इतनी बड़ी कैंडल बना दी, अब आप प्रोटेक्टेड हो, अब आप चाह कर भी आपका कोई भी लॉस नहीं हो सकता है। अगर आप मार्केट में एक कैंडल आपने ये कैंडल होल्ड, होल्ड कर दिया तो ठीक है, ये चीज़ आपने होल्ड कर ली, इतनी दूर तक आपको आरआर मिल चुकी है लगभग। अब ये वन इस टू ट्वेल्व पर फोकस मत करना, राइट, ये इसके अकॉर्डिंग है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग आपका कितना हो गया, वन इस टू फोर के आसपास हो गया। ये तो हमने ट्रेल किया है अभी, ठीक है, ये हमने ट्रेल किया है, इसके अकॉर्डिंग चल रहा है हुआ। अब देखो यहाँ पर ये हो गई हमारी एक बड़ी कैंडल बन गई यहाँ पर, तो अब तो चाह कर भी हमारा लॉस नहीं हो सकता है, ठीक है। ये बड़ी कैंडल है, इसकी 50% जो होती है ये हमारे लिए एज अ रेजिस्टेंस की तरह काम करेगी। अगर प्राइस यहाँ से निकलता भी ना तो ये फिर फॉल करता, ठीक है, फिर भी हमारा लॉस नहीं होता। तब जैसे ही यहाँ पर ये मेरी बड़ी कैंडल बन गई, या तो भाई प्रॉफिट बुक कर लेनी है यहाँ पर, बिकॉज मार्केट में यहाँ कंसोलिडेशन से गैप अप ओपनिंग हुई है, मार्केट ने यहाँ पर गैप फिल कर लिया है, आप पूरी मोमेंटम कैच नहीं कर सकते हो, ठीक है, कोई भी यहाँ पर इस जगह पर नहीं बुक कर सकता, right. We have to trade according to the rules, ठीक है। अब रूल क्या बोलता है भाई, गैप फिलिंग हो गई है, मैं यहाँ पर बुक करूंगा, ये गैप फिल हुआ है, ये देखो यहाँ पर मार्केट गैप फिल किया यहाँ पर मोमेंटम के साथ, गैप में तो मोमेंटम आएगी, तो देखो गैप फिल किया, जस्ट इस कैंडल आपको मिल गई है अगली कैंडल पे या फिर इसी कैंडल के हाई पर क्लोजिंग के टाइम पर आप अपनी प्रॉफिट बुक कर लो एंड ट्रेड बंद कर दो, सिंपल, राइट। इस तरीके से हम लोग प्लान करते हैं ट्रेड। तो एक चीज़ ध्यान रखना, अगर मार्केट में वाइट सीपीआर बनती है तो always go for the reversal, ठीक है। रिवर्सल हमेशा प्लान करना, कभी ब्रेकआउट्स जल्दी प्लान मत करना, ब्रेकडाउन प्लान मत करना। और खासकर जो 920 वाले सेटअप्स पे जो लोग बाय करते हैं या सेल करते हैं वो तो मत करना उस दिन, बिकॉज जिस दिन वाइट सीपीआर होगी आप फंसोगे, ठीक है। यहाँ पर फंसोगे, आप सोचोगे कि मोमेंटम निकल जाएगा मार्केट, तो ऐसा नहीं होगा, राइट। इंडिकेटर की अगर बात करूं मैं तो आपको इंडिकेटर यहाँ पर दिख जाएगा, आप पिवट रेंज पिवट बॉस करके इंडिकेटर है ये वाली, बाय क्रिश्चियन डॉट डी करके है यहाँ पर, आप यहाँ पर इसको लगा देना, ठीक है। ये चीज़ यही मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो इस तरह के आपको इंडिकेटर मिल जाएंगे। देखो ये एक ऐसा इंडिकेटर है ना जो ओवरऑल द मार्केट कभी चेंज नहीं करता खुद को, बस ये हॉरिजॉन्टल लाइन पर चलेगा, ये नहीं कि कभी ऊपर गया नीचे गया, वैसा नहीं। तो इस पर रिलाई हम लोग कर सकते हैं, इस पर भरोसा कर सकते हैं। तो आगे से ज़रूर ध्यान रखना इस चीज़ को। ओके, सो आई होप आपको ये एनालिसिस पसंद आई होगी आज की। तो मेक श्योर कि ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद, थैंक यू.